घरवाली के पास गया, मैंने कहा 500 रुपिया दे चश्मा बनवाना है, दूर की नजर कमजोर हो गई वो बोली फोकट में खर्चा मत करो, मुझसे खुबसूरत पूरे एरिया में कोई नहीं मैंने कहा उस काम के लिए चश्मा नहीं बनवाना है, मैं रात को प्रोग्राम से आता हूँ कहीं एक्सिडेंट हो जाए, मुझे दूर का कुछ नहीं दिख रहा, मेरा कान पकड़के टेरस पे लेके गई उपर उंगली दिखा के बोली वो क्या है, मैंने कहा चान्द है, बोली और कितना दूर देखेगा मेरी शादी नेवी थी, मैं अपने कपड़े खुद दोता था, एक दोस्त आता था तो डांटता था, तो कवी आदमी एक कुर्ता पाईजा मां खुद दोता, अच्छा नहीं लगता, शादी कर ले मैं उसकी बातों में आ गया, मैंने शादी कर ली, छे महिने के बाद वो फीर आया, मैं कपड़ा धो रहा था, वो बोला शादी के बाद भी कुर्ता पाईजा मां खुदी धो रहा है, मैंने कहा आँख खोल के देख साडी बलावू जे एक शेर की थी शादी, एक शेर की थी शादी नाच रहे थे बाराती नाचने वाला, वहां पे हर कोई शेर था खाने वाला शेर था, खिलाने वाला शेर था, और गाने वाला शेर था, बजाने वाला शेर था इतने में देखा एक चुहा वहां नाच रहा देख सभी चौके ये कमीना कब शेर था हाथ जोड चुहा बोला आज मैं हूँ शादी शुदा शादी के पहले तो यारों मैं भी बबर शेर था तो शादी के बाद सारे शेर चुए बन जाते हैं और मेरे साथ क्या हुआ आप सुनो कि करवा चोथ का वरत किया मेरी पत्नी ने बोली वरत करने को नारी सती चाहिए और बड़ा भारी वरत है सब कर सकते नाई से करने के लिए शुद्ध मती चाहिए नई चीजें इस दिन यूज करती हैं सभी नई साड़ी नया हार नई जूती चाहिए मैंने कहा बस करो इतना न कह देना तुम भी पुराने हुए नया पती चाहिए पत्नी से हुई लड़ाई पिट गए महेश भाई बोले अब मुझे जीना नहीं मर जाना है खासी का फंदा बनाए जल्दी से इस टूल लाए बोले अजी सुनती हो चला ये दीवाना है पत्नी ने आके धर लिये दोनों चर्ण तो बोले अब व्यर्थ तेरा मुझे समझाना है पत्नी बोली तुम्हे समझाने की ना मुझे पड़ी जल्दी से जूलो मुझे इस टूल लेके जाना